दोस्तों नमस्कार, Gurukulam Indore में आपका स्वागत है। दोस्तों हम करंट टॉपिक की बात इसमें कर रहे हैं और हम इसमें देख रहे हैं आईपीएल। कल ही आईपीएल का जो है रंगारंग कार्यक्रम इसमें खत्म हुआ है। आप में से बहुत सारे जो है लोगों ने इसमें देखा होगा, बहुत इसका मजा लिया होगा। फाइनल मैच भी बहुत टसन इसमें रही थी और इसमें आखिरकार जो है चेन्नई सुपर किंग्स इसमें जीत निकले। ठीक है, तो इसके बारे में हम बात करेंगे क्योंकि आपके एग्जाम्स में यहाँ से आने वाले जो एक साल के एग्जाम्स हैं इसमें निश्चित रूप से प्रश्न इसमें बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ बेसिक चीजें हम पहले देखेंगे, इसके बाद में हम इसमें जो है जहां जो करंट की चीजें हैं इनको हम देख लेते हैं। तो वर्ष 2021 में आईपीएल के जो आयोजन हुआ है दो फेज में हुए हैं। जब कोरोना की सेकेंड वेव आई थी उस समय में आईपीएल चल रहे थे, लेकिन यह पूरे नहीं हो पाए। मतलब कि पहला फेज इसमें भारत में हुआ। कहां पर हुआ? पहला फेज इसका भारत में हुआ और दूसरा यूएई में इसको जो है आयोजित किया गया और फाइनल मैच भी यूएई में ही किया गया है। यूएई में जो आ, मतलब कि Dubai Dubai international cricket stadium में जो है इसका फाइनल मैच किया गया है। अब हम इसमें देख लेते हैं कुल टीमें इसमें आठ शामिल की गई थी। 2021 में कुल टीमें कितनी थी? आठ थी। आप यहां पर देख सकते हैं Royal Challenger Bangalore, Chennai Super Kings, Mumbai Indians, Kolkata Knight Riders, Kings Eleven Punjab, Delhi Capitals, Rajasthan Royals और सनराइजर्स हैदराबाद जो है इसमें इस तरह से आठ टीमें इसमें शामिल थी। कुछ बेसिक चीजें हैं जो कि कई बार आपके एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, तो आपको देख लेना चाहिए। कुल मैच इसमें 31 हुए हैं। यह आईपीएल का चौदहवां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? चौदहवां यह संस्करण था। इसका स्पॉन्सर कौन था? इसका प्रायोजक कौन था? वीवो। एक बार पीएससी ने इस तरह का प्रश्न पूछ लिया था और छोटे एग्जाम में भी इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसका प्रायोजक कौन था, इसका स्पॉन्सर कौन था? तो जो है वीवो इसका स्पॉन्सर था। सितंबर 19 सितंबर से 15 अक्टूबर तक जो है इसका आयोजन यूएई में किया गया है। तो इस तरह से आप देखें IPL 2021 का अब समापन हो गया है। आगे हम इसमें और बात करते हैं, जहां से प्रश्न बनेंगे अब इसकी हम बात कर लेते हैं। आप देखें यहां पर यह है हर्षल पटेल, ठीक है, इन्होंने 32 विकेट लिए हैं और इनको पर्पल कैप विजेता घोषित किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि आईपीएल में जो सबसे ज्यादा विकेट लेता है उसको पर्पल कैप दी जाती है। तो हर्षल पटेल ने 32 विकेट लेकर जो है सब सर्वाधिक विकेट लेकर इस कैप में अपना कब्जा कर लिया। हर्षल पटेल को आप यहां पर देख सकते हैं। इसी तरह से ऋतुराज गायकवाड़ ने 635 रन, सर्वाधिक रन बनाए। कितने रन? 635 रन बनाकर ऋतुराज गायकवाड़ ने ऑरेंज कैप जो है अपने नाम पर किया है 2021 में। कौन सी कैप? ऑरेंज कैप विजेता यह रहे हैं ऋतुराज गायकवाड़। चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाड़ी थे और फाइनल में भी इन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है। कुछ चीजें और हम देख लेते हैं। इसका आयोजन यूएई में मैंने आपको पहले ही बता दिया था। आप देखें सिक्सर किंग जो सर्वाधिक जो है यहां पर सिक्स लगाता है, मतलब जो सर्वाधिक छक्के जो जड़ता है आईपीएल में उसको सिक्सर किंग इस तरह का अवार्ड दिया जाता है। और यहां पर आप देखें के एल राहुल, ठीक है, के एल राहुल ने कुल 30 छक्के यहां पर लगाए हैं। इसके अलावा आप देखें सबसे महंगे खिलाड़ी जो रहे हैं क्रिस मॉरिस रहे हैं। कौन रहे हैं? क्रिस मॉरिस जो है 2021 का जो आईपीएल था इसमें चौदहवां संस्करण जो था इसमें सबसे महंगे खिलाड़ी रहे हैं और इनको जो है 16 करोड़ 25 लाख में, कितने 16 करोड़ 25 लाख में इसको खरीदा गया था। किसके द्वारा? रॉयल चैलेंजर बेंगलोर जो है इसमें जो है इसमें इस, इनको खरीदा था। आगे हम देखते हैं, यह है ईशान किशन। कौन है? ईशान किशन। सबसे तेज अर्धशतक इन्होंने बनाया है, 16 बॉल में इन्होंने सबसे तेज अर्धशतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। आप यहां पर देखें ईशान किशन जो है मुंबई इंडियंस के है खिलाड़ी हैं। किस टीम के हैं? मुंबई इंडियंस के है खिलाड़ी हैं। इसके अलावा आप देखें वैल्यूएबल खिलाड़ी, ठीक है, जो हर्षल पटेल हैं, इनको सबसे वैल्यूएबल प्लेयर का भी अवार्ड इनको दिया गया है। सबसे ज्यादा विकेट भी इन्होंने लिया है, बत्तीस विकेट इन्होंने लिया है। इसके लिए इनको जो है orange cap sorry purple cap का अवार्ड इनको दिया गया था, ठीक है। इस तरह से आप देखें इमर्जिंग प्लेयर, यहां पर आप थोड़ा सुधार कर लें इसमें, इमर्जिंग प्लेयर ऋतुराज गायकवाड़ हैं। सबसे ज्यादा अर्धशतक ऋतुराज गायकवाड़ ने ही लगाए हैं, मतलब कि 2021 के आईपीएल में इनने शानदार प्रदर्शन इन्होंने किया है। चलिए कुछ चीजें और हम आगे देख लेते हैं। आगे देखें, देखिए आईपीएल का जो आयोजन है वह कौन करता है? बीसीसीआई के द्वारा किया जाता है। तो बीसीसीआई के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं और जो अवार्ड इनको दिए गए हैं उनके बारे में हम फिर इसमें एक एक करके चर्चा करेंगे। तो देखिए बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की गई थी। कब की गई थी? 1928 में की गई थी। इसके पहले अध्यक्ष की बात कर लें तो ग्रांट गैवोन, ठीक है, ग्रांट गैवोन जो है इसके पहले अध्यक्ष थे, ठीक है। वर्तमान के अध्यक्ष की हम बात करें तो कौन है? सौरभ गांगुली जी जो है वर्तमान में अध्यक्ष हैं। और यहां पर आप जय शाह देखें तो यह वर्तमान में इसके सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं। इसके अलावा बीसीसीआई का मुख्यालय कहां पर है? मुंबई में है। बीसीसीआई का मुख्यालय कहां पर है दोस्तों? यह मुंबई में है। देखिए एक बात और मैं आपको बता दूं, आज ही की एक जो है करंट न्यूज है जिसके बारे में आपको बता देता हूं। राहुल द्रविड़ अब भारतीय क्रिकेट टीम के, ठीक है, भारतीय क्रिकेट टीम के कोच होंगे। कौन होंगे? राहुल द्रविड़, ठीक। यह पहले अंडर 19 टीम के कोच थे, लेकिन अब रवि शास्त्री का स्थान इन्होंने लिया है और आज की ही यह न्यूज है, बीसीसीआई की तरफ से यह निकल कर आई है। तो आप देख सकते हैं यहां पर राहुल द्रविड़ जो है अब क्या रहेंगे, जो है भारतीय टीम के मुख्य कोच इनको बनाया गया है। आप देख सकते हैं विजेता टीम सीएसके और एमएस धोनी इसके कप्तान रहे हैं। आप देख सकते हैं यहां पर बहुत खुश हैं सभी खिलाड़ी। कुछ चीजें हैं एम एस धोनी के बारे में जिसको आप स्क्रीनशॉट लेके भी पढ़ सकते हैं, मैं इसमें डिस्कस नहीं करूंगा। लेकिन हम आगे देखते हैं यहाँ पर उपविजेता टीम के जो कप्तान रहे हैं वह कौन रहे हैं? इयॉन मॉर्गन, ठीक है, इयॉन मॉर्गन जो है उपविजेता टीम के कप्तान रहे हैं। आप इसको यहां पर करेक्ट कर लीजिएगा, इयॉन मॉर्गन है, ठीक है, इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं।
एक और बात जहां से प्रश्न बन सकता है, धोनी जो है एक ऐसे खिलाड़ी और ऐसे कप्तान बन गए हैं जो 300 टी ट्वेंटी मैच में कप्तानी करने वाले खिलाड़ी है बन गए हैं। और सीएसके जो है 2021 में जीत के साथ ही चार बार आईपीएल को जीतने वाली टीम बन गई है। लेकिन सर्वाधिक यदि आपसे पूछ लिया जाए कि आईपीएल मैच किस टीम ने जीता है तो मुंबई इंडियंस ने पांच बार जीता है। ठीक है, कितने बार? पांच बार जीता है। चेन्नई सुपर चेन्नई सुपर किंग्स ने जो है दोस्तों कब कब यह जीता है और मुंबई इंडियंस ने कब कब जीता है, इसके बारे में हम इसकी आने वाली स्लाइड में चर्चा करेंगे। पहले ही हम बात कर लें कि पहला जो आईपीएल था इसको किसने जीता था वर्ष 2008 में, राजस्थान रॉयल्स ने इसको जीता था। अब जो मैं बात कर रहा था कि चेन्नई ने कब कब जीता, पहला आईपीएल जो है चेन्नई ने वर्ष 2010 में जीता था, 2011 में भी इनने जीता, फिर आगे चल के 2018 में लंबे अंतराल के बाद 2018 में और अब 2021 में, मतलब कि तीसरा आईपीएल, चौथा आईपीएल, सातवां सॉरी ग्यारहवां आईपीएल और यहां पर चौदहवां आईपीएल इन्होंने जीता है। मुंबई इंडियंस ने पांच बार जीता है। ठीक है, यहां पर आप देखें मुंबई इंडियंस ने दो, तीसरा आईपीएल, चौथा आईपीएल और इससे पहले भी 19 में जीता है। मतलब कि ऑड वाले जो संख्या आप देख सकते हैं यहां पर मुंबई इंडियंस ने जीता है और 2021 में तो किसने जीत लिया है, सीएसके ने यह जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां पर जहां से प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं। प्रश्न क्या है, मैन ऑफ द मैच यहां पर आपसे पूछा जाएगा। तो Faf du Plessis Chennai Super Kings, इन्होंने छियासी रन बनाए हैं फाइनल में, इनको मैन ऑफ द मैच दिया गया है। Vivo perfect catch of the match Ravindra Jadeja रहे हैं, तो Vivo perfect catch of the match final match की यहां पर बात हो रही है, इसमें कौन रहे हैं, रविंद्र जडेजा रहे हैं। इसके अलावा Safari super striker of the match Robin Uthappa, Safari super striker of the match Robin Uthappa और Dream Eleven game changer of the match Faf du Plessis. ठीक है, CRED power player of the match Venkatesh Iyer. Venkatesh Iyer के बारे में आपको बता देता हूं, वेंकटेश अय्यर जो है इंदौर के एक खिलाड़ी हैं और आईपीएल में इन्होंने केकेआर की तरफ से खेला है, भले ही यह जीत नहीं पाए, फाइनल में इन्होंने क्या है अर्धशतक लगाया है और मध्य प्रदेश या कहें इंदौर के यह जो है पहले खिलाड़ी हैं जो कि आईपीएल के फाइनल में इन्होंने खेला है। तो एग्जाम में यहां से प्रश्न बन सकता है। Unacademy let's crack it six, यह भी जो है वेंकटेश अय्यर को दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा Upstox most valuable asset of the match Faf du Plessis को यह अवार्ड दिया गया है। ठीक है, कुछ चीजें और हैं जिनको हम देख लेते हैं। यहां से प्रश्न दोस्तों अधिकतर बनते हैं। तो आपसे यदि टाइटल स्पॉन्सर पूछ लिया जाए तो कौन है, वीवो है। ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर आपसे पूछ लिया जाए जो टीवी में आप मैच देखते हैं तो स्टार स्पोर्ट्स है। इसके अलावा ऑफिशियल डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर जो कि आप मोबाइल में जब देखते हैं मैच तो डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर कौन है, डिज्नी हॉटस्टार। ठीक है, हॉटस्टार जो है इसमें डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर है। आगे हम देखें ऑफिशियल पार्टनर, ठीक है, आधिकारिक भागीदार इसके कौन कौन रहे हैं, ड्रीम इलेवन, इसके अलावा सफारी, अनअकैडमी, क्रेड और अपस्टॉक्स जो है इसके क्या रहे हैं, आधिकारिक भागीदार इस आईपीएल में रहे हैं। इसके अलावा एम्पायर जो है पार्टनर पेटीएम रहा है। कौन रहा है एम्पायर पार्टनर? पेटीएम रहा है। ऑफिशियल जो है स्ट्रेटेजिक टाइम आउट प्लेयर, ठीक है, जो है सीएट इसमें दिया गया कि कौन रहा है इसका पार्टनर इसमें, official strategic time out partner CEAT इसमें रहा है दोस्तों। यह आप देखें कुछ एक न्यूज़ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, वेंकटेश अय्यर, इंदौर के Venkatesh Iyer tournament of the player. आप देखें ये इंदौर के पहले जो है खिलाड़ी हैं जो कि फाइनल मैच में इन्होंने खेला है दोस्तों। एक और बात, यह है नितिन मेनन, आप देख सकते हैं नितिन मेनन है, यह भी जो है इंदौर के हैं, मध्य प्रदेश के हैं, पूरे आईपीएल में उन्होंने एम्पायरिंग की है, फाइनल मैच में उन्होंने एम्पायरिंग की है। तो नितिन मेनन से यदि आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए तो यह पूर्व क्रिकेटर और वर्तमान में एम्पायर हैं। तो दोस्तों आईपीएल की लगभग संपूर्ण जानकारी हमने इस वीडियो में प्राप्त कर ली है। यदि आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें। हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं MPPSC के लिए और अदर एग्जाम्स के लिए भी धीरे धीरे हमारी टेस्ट सीरीज आ रही हैं। तो आप Gurukulam Indore जो है आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं, प्ले स्टोर में जाएं, Gurukulam Indore आप सर्च करें और इसको इंस्टॉल करें। वहां पर डेली करंट अफेयर्स भी हम अपडेट करते हैं और कुछ आपसे प्रश्न भी पोल किए जाते हैं, तो आप जरूर इंस्टॉल करें एप्लीकेशन को और जो है आनंद लें और अपने एग्जाम को जो है अपने एग्जाम में मार्क्स को सुनिश्चित करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।